नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सरवेश और मैं आज आप लोगों से एक नए टॉपिक पर बात करना चाहूंगा क्रोध एवं चिंता, मनुश्य को ना किवल निराश एवं असमर्थ करते हैं आप इतो इनके कारण तो कई लोग वक्त से पहले ही चल बसते हैं कल मैंने क्रोध पर एक नई प्रेणादाय कहानी आप लोगो को सुनाई थी आज का मेरा टॉपिक है चिंता चिंता पर मैं आप लोगों एक नए प्रेणादय कहानी सुनाऊंगा अगर आप लोगों को पसंद आए तो हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्राचीन समय की बात है एक राजी में एक राजा राज करता था उसका राजी खुशहाल था धने धाने की कोई कमी नहीं थी राजा और प्रजा खुशी खुशी अपना जीवन यापन कर रहे थे एक वर्ष उस राजी में भयंकर अकाल पड़ा पानी की कमी से फसलें सूख गई ऐसी स्थिती में किसान राजा को लगान नहीं दे पाए लगान प्राप्त ना होने की करण राजस्व में कमी आ गई और राजकोश खाली होने लगा यह देख राजा चिंता में पड़ गया हर समय वह सोचता रहता की राजी का खर्च कैसे चलेगा अकाल का समय निकल गया इस्थिती सामान ने हो गई किन्तु राजा के मन में चिंता घर कर गई हर समय उसके दिमाग में यही रहता की राजी में पुनह अकाल पड़ गया तो क्या होगा इसके अत्रिक्त भी अन्य चिंताएं उसे घेरने लगी पड़ उसी राज क्या भै मंत्रियों का शड़यंत्र जैसे कई चिंताओं ने उसका भूख प्यास और रातों की नीद छीन ली वह अपनी इस हालत से परिशान था किन्तु जब भी वह राजमहल के माली को देखता तो आश्चर में पड़ जाता दिन भर मेहनत करने के बाद वह रूखी सूखी रोटी भी छक कर खाता और पेड के नीचे मजे से सोता कई बर राजा को उससे जलन होने लगी एक दिन उसके राज दरबार में एक सिद्ध साधू पधारे राजा ने अपनी समस्या साधू को बताई और उसे दूर करनी का सुझाओ मांगा साधू राजा की समस्या अच्छी तरह समझ गये थे वे बोले राजन तुम्हारी चिंता की जड़ राजपाट है अपना राजपाट पुत्र को दे कर चिंता मुक्त हो जाओ इस पर राजा बोला गुरुवर मेरा पुत्र मात्र पांच वर्ष का है वह अभोध पालक राजपाट कैसे समालेगा तो फिर ऐसा करो कि अपनी चिंता का भार तुम मुझे सौंप दो साधू बोले राजा तैयार हो गया और उसने अपना राजपाट साधू को सौंप दिया इसके बाद साधू ने पूछा अब तुम क्या करोगे राजा बोला सोचता हूँ कि आप कोई विवसाय कर लो लेकिन उसके लिए धन की विवस्था कैसे करोगे अब तो राजपाट मेरा है राजकोश के धन पर भी मेरा अधिकार है तो मैं कोई नौकरी कर लूँगा राजा ने उत्तर दिया ये ठीक है लेकिन यदि तुम्हें नौकरी ही करनी है तो कहीं और जानी की आवशकता नहीं यहीं नौकरी कर लो मैं तो साधू हूँ, मैं अपनी कुटिया में ही रहूँगा राज महल में ही रहकर मेरी और मेरी और से तुम ये राजपाट संभालना राजा ने साधू की बात माल ली और साधू की नौकरी करते हुए राजपाट संभालने लगा साधू अपनी कुटियां में चले गए कुछ दिन बाद साधू पुनह राज महलाए राजा से भेंट कर पूछा कहो राजन अब तुम्हें भूख लगती है या नहीं और तुम्हारी नेंद का क्या हाल है गुरुवर अब तो मैं खूब खाता हूँ और गहरी नेंद सोता हूँ पहले भी मैं राजपाट का कारे करता था अब भी करता हूँ फिर ये परिवर्तन कैसे? ये मेरी समझ के बाहिर है राजा ने अपनी स्थिती बताते हुए प्रश्न भी पूछ लिया साधू मुस्कुराते हुए बोले राजन पहले तुमने काम का बोज बना लिया था और उस बोज को हर समय अपने मानस पटल पर ढोया करते थे किन्तु राजपाट मुझे सौपने के उपरांत तुम समस्त कारे अपना करतव्य समझ कर करते हो इसलिए चिंता मुक्त हो इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है जीवन में जो भी कारे करें अपना करतव्य समझ कर करें ना कि बोज समझ कर यही चिंता से तूर रहने का तरीका है तो दोस्तों कैसी लगी आपको यह कहानी इसे जरूर कमेंट करके बताईएगा और अगर आप भी चाहते हैं अपने जीवन में कुछ साकारात्मक बदलाओ तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो एक नई कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार आदाब सस्त्रियकाल